एक लाख आईस क्रीम स्कूप्स सर्फड एवरी डे चांदनी चौक की गलियों से निकली एक ग्लोबल ट्रेंड सेटर ब्रैंड ग्यानी दी हटी से ग्यानी आईस क्रीम्स का सफर उतना ही टेस्ट ही है जितनी उनकी आईस क्रीम्स 1956 में पाकस्तान से आए ग्यानी गुर्चरन सिंग की एक छोटी सी हटी जो जान थी फटहपुरी चांदनी चौक की आज है एक नाशनल फ्रेंचाइजी हंडर्ड प्लस प्रोड़क्स के साथ इंडियन फ्लेवर्स को मिला मॉडर्न ट्विस्ट जो आज का जो ग्यानी उसके अंदर हमारे पास आईस क्रीम शेक्स हैं थिक शेक्स हैं और तीन फ्लेवर्स फ्रूदा के भी हैं और मोर दर हंडर्ड आईटम्स हमारे पास हैं जो हम लोग यहाँ पर आज बेशने हैं अच्छे इंग्रिडियंट्स, अच्छी रेसिपी और दर राइट प्रोसेस वी अर लब बाद पीपल हमारा एक्सपैंशिन का यही प्लान है नेक्स्ट फोर तुफाइव यहर्स वी आरेमिंग अराउंड चार्सो से पांसो स्टोर्स ओमेक्स जो पुराने हेरिटी एज को वो दिखा रहा है पुरानी दिल्ली को ओमेक्स वालों नों एब बर दुबारा से खड़ा कर दिया है हम लोग वहाँ पे अपना जो आउटेट खोड़ रहे हैं ग्यानीस का उसके अंदर हमारा जो फतेपुरी का जो हमारी लेगसी आइटम्स हैं जो की रबरी फूदा है और वहाँ के जो शेक्स हैं वो सारे तो अवेलिबल रहेंगे रहेंगे किसे ने फूदा खाना तो वो भी मिलेगा किसे ने संडे खाना वो भी मिलेगा किसे को केक खाना वो भी मिलेगा चांदनी चौक की ये शान यही टेस्ट का ट्विस्ट लेकरा रहे हैं ओमेक्स चौक में भी स्टे ट्यून